एक्ट्रिस मॉडल और होस्ट मिनी माथुर ने सिंगिंग रियाल्टी शो इंडियन आइडल को लेकर एक चौकाने वाला खुलासा किया है उन्होंने इंडियन आइडल के 6 सीजन होस्ट किये हैं छे साल तक इंडियन आइडल होस्ट करने के बाद अचानक उन्होंने शो छोड़ने का फैसला किया था वही अब मिनी माथुर ने शो छोड़ने की वज़र बताई है इंडियन आइडल टेलेविजन के पॉपलर सिंगिंग रियाल्टी शोज में शुमार है कई साल से ये शो दर्शकों को एंटर्टेन करता आ रहा है इंडियन आइडल ने इंडिस्ट्री को कई बड़े सिंगर्स भी दिये हैं वही मिनी माथुर का कहना है कि अब इसमें रियाल्टी शो जैसा कुछ नहीं है एक पॉडकास्ट में उन्होंने शो को लेकर कई चौकाने वाली बात शेयर की है मिनी बताती हैं कि उन्होंने शो के हर एक इंसान काफी लगाओ था वो कंटेस्टन्स को अपने घर डिनर के लिए भी बुलाती थी पर फिर धीरे धीरे शो ने अपना चार्म खो दिया शो को लेकर वो कहती है हमारे प्रोडूसर्स मेरे पास आते और कहते कि अभी वो धरम जी और हेमा आ रही है उनका कुछ मोमेंट करना है मैंने कहा कि मोमेंट करते हैं कि क्या होता है ये ऐसा कुछ नहीं है जो मैं करने जा रही हूँ ये सिर्फ आइडल नहीं था आगे उन्होंने कहा एक बार उनसे कहा गया कि एक कंटेस्टेंट अपने रिष्टेदार को देख कर हैरान हो जाएगा जबकि उसे पहले से पता है कि शो में उसका रिष्टेदार आने वाला है मैंने उस समय शो छोड़ने का फैसला किया जब मुझे एसास हुआ कि इसमें रियाल्टी नहीं रह गई है मैंने 6 सीजन किये हैं इसके बाद सिर्फ पैसा कमाने पर फोकस किया जाने लगा मेंने इस बात से काफी दुखी है कि शोज में रियाल्टी के नाम पर जूटी चीज़े दिखाई जा रही है हलाकि उनसे पहले भी कई सेलब्स इंडियन आइडल को लेकर इस तरह के स्टेटमेंट दे चुके हैं